हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। और जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में बताया था कि हम लोग इस पार्ट में सर्च वाला कंप्लीट करें और कम टाइम में हो जाएगा तो ये भी करें कर लेंगे। लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि कंप्लीट सर्च फीचर ही कंप्लीट इस वीडियो में कर दूँ, सर्च, सॉर्ट बाय एंड ये फिल्टर्स। तो गाइस अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो फटाफट, चैनल को लाइक करो, सॉरी गाइस वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो और शेयर करो। तो चलिए टाइम को ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं और हम वी एस कोड में चलते हैं। उसके बाद से मैं ओपन करूंगा products dot blade dot P H P और इस पर हम लोग कुछ चेंजेज करेंगे। तो चलिए टॉप से करते हैं। यहाँ हम फर्स्ट ऑफ ऑल तो फिल्टर चलते हैं। तो गाइस फिल्टर को मैं फॉर्म में क्रिएट करूंगा, ये वाले को फॉर्म टैग। उसके बाद से हम इस आईडी देंगे फिल्टर फॉर्म, क्योंकि देखो फॉर्म है फिल्टर के लिए तो मैं नाम ऐसा लिखूंगा ताकि पता चले फिल्टर फॉर्म मैच कर रहा है ना, फिल्टर वाला फॉर्म है। उसके बाद से हम चलते हैं प्राइस। प्राइस में हम लोगों ने देखिए कुछ दिया है वैल्यू, प्राइस में हम नेम नहीं दिया तो मैं नेम देता हूँ नेम मिन, और यहाँ पे हम पैटर्न डालेंगे ताकि नंबर के अलावा कुछ और टाइप ना कर पाए। ये रिजेक्स होता है, regex regular expression short form, ठीक है। तो एच टी एम एल में भी पड़ता है ऐसे पैटर्न के रूप में। उसके बाद से हम क्या करेंगे, वैल्यू यहाँ पे यदि मान लो पहले सर्च है तो वैल्यू हमें यहाँ दिखनी भी चाहिए ना। यहाँ पे रिक्वेस्ट एरो और हाई मैं मिन कर देता हूँ, क्योंकि मैं, मैं इसका वैल्यू मिन भेजूंगा तो यहाँ पे मिन रिक्वेस्ट में ले लेता हूँ जो यूआरएल से रिसीव हो जाएगा। मैं काम करता हूँ, कंप्लीट को कॉपी करता हूँ इतना और नीचे आके पेस्ट कर देता हूँ इस वाले में जो कि हमारा मैक्स है। और यहाँ पे मैं कर देता हूँ मैक्स या मैक्स, यहाँ भी मैक्स। और देखो हमारा वैल्यू दो जगह, एक यहाँ पे भी वैल्यू थी, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और इसमें भी है, इसको मैं डिलीट कर दिया, राइट। अब देखो हमें क्या करना है। अब हम चलते हैं, पहले देख लेते हैं कोई एरर तो नहीं है, कोई नहीं एरर है, परफेक्ट चल रहा है अपना। चलो जी बढ़िया। अब हम चलते हैं गाइस साइज पे। तो साइज हमें डाटाबेस से लाना है, अभी मैंने स्टैटिक रखा है तो ये लास्ट में करेंगे। कलर का भी सेम काम है, नीचे आते हैं क्योंकि देखो जो हमें डाटाबेस से लाना वो जब डाटाबेस का वर्क करेंगे तब करेंगे। अब आते हैं नीचे बटन। अब इस इमेज को मैं ए टैग के अंदर डाल दूंगा जो कि हमारा रीसेट फिल्टर का है, ए टैग के अंदर आ गया। और यहाँ पे मैं एच रेफ लगा दूंगा राउट, और ये हो जाएगा आपका प्रोडक्ट जो कि सेम प्लेस पे आ जाएगा। और हमें इसमें कुछ करना नहीं है।
और यहाँ पे मैं बटन को टाइप दे दूंगा, टाइप बटन, ताकि क्लिक करने पे सबमिट ना हो। हम जावास्क्रिप्ट से सबमिट करवाएंगे, रिफ्रेश सबमिट नहीं, हम रिलोड करवाएंगे या फिर सबमिट करवाएंगे। ऑन क्लिक, अब मैं जावास्क्रिप्ट का एक फंक्शन क्रिएट करूंगा, अप्लाई फिल्टर। अब मैं टॉप पे आऊँगा और यहाँ पे सबसे पहले हम इसके नीचे क्या करेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम पहले यूआरएल जनरेटर को एक इंपोर्ट करेंगे। क्या कहते हैं, जो कंपोनेंट हमने बनाया था यूआरएल जनरेटर जेएस, उसको मैं यहाँ पे ऐड करूँगा। हो गया। उसके बाद से हम कुछ फंक्शंस क्रिएट करेंगे। इसको मैं मिनिमाइज करता हूँ। उसके बाद से कॉन्स्ट सॉर्ट बाई, यहाँ पे रेफरेंस पास कर देंगे। उसके बाद से कर देते हैं सर्च, और यहाँ पे कुछ भी नहीं पास करेंगे। सर्च के बाद से अप्लाई फिल्टर, एरो फंक्शन मैंने क्रिएट किया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, let form equal to document dot get element by ID filter form. उसके बाद से यहाँ पे हम डाटा ले लेंगे <clears throat> फॉर्म का, तो let form data equal to new form data, और इसके अंदर पास कर देंगे फॉर्म। देन एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, लेट ओबीजे, एम्प्टी ऑब्जेक्ट मैंने क्रिएट किया। देन इसको हम लूप में घुमा देंगे क्योंकि हमें वैलिडेट भी करना है। वैलिडेट नहीं, देखो हमें क्या करना है, यदि फॉर्म एग्जिस्ट हो या फिर ना हो तो डिलीट भी करनी होगी वैल्यू। जैसे मान लो एक कलर हमने सेलेक्ट किया और हमने डीसेलेक्ट कर दिया, यहाँ से हमें फिर यूआरएल से हमें डिलीट करना होगा। उसके लिए मैं ये स्टेप फॉलो कर रहा हूँ, ये जो अभी स्टेप लिख रहा हूँ, नहीं तो मैं डायरेक्ट फॉर्म जो डाटा आ रहा है उसी को सबमिट कर देता। तो मैं क्या करूँगा, हमें फॉर्म सबमिट करना नहीं, हमें रीलोड करवाना है यूआरएल की मदद से। तो मैं यहाँ पे for in for of loop create करूँगा और यहाँ पे मैं क्या पास करूँगा, डिस्ट्रक्चरिंग यूज करूँगा, एरे डिस्ट्रक्चर जो कि जावास्क्रिप्ट का वैल्यू की एंड वैल्यू, और उसके बाद यहाँ पे मैं डाल दूंगा फॉर्म डाटा, आ गया। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, if obj dot has own property property और इसके अंदर की पास कर देंगे, यानी कि यदि ये एग्जिस्ट करता है तो, अदरवाइज एल्स। तो मैं एल्स का पार्ट भी लिख लेता हूँ। एल्स का पार्ट पहले लिखते हैं, obj equal to separator operator use करूंगा, ओबीजे न्यू हमारा की हो जाएगा, कॉलन वैल्यू। अब आते हैं इफ वाले कंडीशन में, तो यहाँ पे obj equal to empty operator, क्या कहते हैं सेपरेटर ऑपरेटर यहाँ पे भी यूज करेंगे। ओबीजे इक्वल टू ब्रैकेट के अंदर क्या करेंगे, ओबीजे एंड देन क्या करेंगे की कॉलन, और यहाँ पे हम ऐसे क्रिएट करेंगे टर्नरी ऑपरेटर के अंदर डॉलर ओ बी जे की, की डाल देंगे ओ की, एंड फिर इससे बाहर आएंगे कॉमा लगाएंगे डॉलर और बाहर डॉलर एंड वैल्यू। ये हो गया हमारा, जैसे चाहिए वैसे बन जाएगा। अब इसको क्या करेंगे, ये ख़त्म कहाँ हो रहा है, यहाँ ख़त्म हो रहा है, इसके नीचे आएंगे window dot dot location dot href equal to generator. मैं काम करता हूँ कॉल के कॉपी कर लेता हूँ जनरेट यूआरएल, और यहाँ पे भी जो ऑब्जेक्ट पास करना होता है, मैंने ऑलरेडी ऑब्जेक्ट क्रिएट किया था जो कि यहाँ पे, तो इसी को हम यहाँ पे पास कर देंगे। अब देखो ऊपर वाला भी दो फीचर फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं सॉर्ट बाई का, इन फ्यूचर यूज करेंगे लेट एस बी यानी कि sort by e dot value and then क्या करेंगे window dot location dot href इसी का यूज करेंगे। तो मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, बट यहाँ पे क्या होगा ऑब्जेक्ट में हम एस बी पास कर देंगे। मैं इसको एक लाइन में देखता हूँ, हो जाए तो ठीक है, क्योंकि कुछ है नहीं खास, तो शायद एक लाइन में आ जाए। चलो परफेक्ट, नहीं आ रहा है। अब सेम काम यहाँ भी इस करेंगे, इसको मैं कॉपी करता हूँ सर्च वाले में पेस्ट कर देता हूँ, और यहाँ पे हम क्या करेंगे के यानी कि क्यूरी, और यहाँ पे मैं के पास कर देता हूँ, और यहाँ पे आता हूँ document dot get element by ID, और यहाँ पे हम पास कर देंगे सर्च इनपुट जो कि अभी हमने क्रिएट नहीं किया है, आईडी नहीं दिया, क्रिएट तो हुआ है बट आईडी नहीं दिया है, डॉट वैल्यू, राइट। ये हो गया हमारा। अब आते हैं अपने सर्च वाले इनपुट पे, तो चलो सर्च इनपुट और फिल्टर को फाइनल कर देते हैं। तो ये प्रोडक्ट सर्च सर्च पॉपुलर, ये रहा सर्च। यहाँ पे देखो एक, एक आईडी देंगे पहले नंबर, तो आईडी सर्च इनपुट कॉपी को पेस्ट कर लेता हूँ ताकि टाइपिंग मिस्टेक ना हो। या ये रहा सर्च इनपुट। प्लेस होल्डर के बाद से हम यहाँ पे देखो एक बटन भी ऐड करेंगे, देखो क्योंकि हम यहाँ पे कुछ भी टाइप कर रहे हैं, यहाँ पे सर्च किससे करेंगे, क्लिकेबल तो होना चाहिए, तो एक बटन ऐड करेंगे, button S C A R C S search, और इसमें लगाएंगे on click, on click search, जो कि हमने टॉप पे भी बनाया था फंक्शन सर्च का। और यहाँ पे स्टाइल दे देते हैं class text hyphen violet five hundred हो गया, देखते हैं, आई होप सो। देखो परफेक्टली। अब मैं यहाँ पे कुछ भी लिखता हूँ तो यू आर एल में आना चाहिए, देखो के equal to F D F, और लेकिन यहाँ पे भी आना चाहिए, यहाँ पे नहीं आता, इसके लिए क्या करेंगे वैल्यू में पास कर देंगे वैल्यू रिक्वेस्ट के। अब मैं करूँगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिक ये आ जाएगा, देखो अभी आ जाएगा, रिफ्रेश होकर आ गया। चलो ये हो गया। अब हम चलते हैं पॉपुलर वाले पे, इसको मैं कुछ वैल्यू पहले मैं लिख लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो गाइस देखो मैंने क्या किया है, यहाँ पे मैंने ऑन चेंज कॉल कर दिया है, क्योंकि जैसे ही चेंज होगा जो हमने सॉर्ट बाय फीचर क्रिएट किया था वो कॉल हो जाएगा, राइट। उसके बाद से मैंने यहाँ पे पॉपुलर की जगह फीचर्ड कर दिया है और ये तीन वैल्यू ऐड किया है, price low to high, price high to low and newest arrival. और यहाँ पे हमने क्या किया था, जो यूआरएल में बनेगा एसपी यानी कि सॉर्ट बाई, तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया सिलेक्टेड है, यदि सॉर्ट बाई प्राइस एएससी से मिलेगा तो ये सिलेक्टेड दिखेगा, प्राइस डीएससी से मिलेगा तो ये सिलेक्टेड दिखेगा और डीईएससी से ओनली मिलेगा तो न्यूएस्ट अराइवल दिखेगा, अदरवाइज डिफॉल्ट तो फीचर हमारा रहेगा। और इस वैल्यू में मैंने डाल दिया price underscore D E S C, price underscore A S C and only D E S C. चलो जी बढ़िया। अब मैं देखता हूँ क्लिक होके चेंज होता है कि नहीं होता, तो मैं करता हूँ, देखो हो रहा है। फिर से अराइवल पे क्लिक करता हूँ, देखो परफेक्ट। अब हमें देखो हमें क्या करना है, इधर काम करना है इस वाले पे, क्योंकि ये ऑलरेडी काम कर रहा है। तो हम पहले डाटाबेस पे जाएंगे, सारा फिल्टर क्रिएट कर लेंगे, देन लास्ट में यहाँ पे आएंगे और वहीं पे वो कंप्लीट हो जाएगा। क्योंकि देखो डाटाबेस पर ये थोड़ी ना फिर कलर के लिए आएंगे फिर उस पर जाएंगे, तो उसी लगे उसका फाइनल कर देंगे कोड। तो ओपन करते हैं अपने कंट्रोलर को, H T P controller, home controller, और देखो ये प्रोडक्ट है ना, अब प्रोडक्ट जो फंक्शन है हम सर्च क्यूरी रिक्वेस्ट से रिक्वेस्ट से रिसीव करेंगे, तो रिक्वेस्ट ऐड कर देते हैं। देन यहाँ पे मॉडिफिकेशन स्टार्ट करते हैं, मैं सारा हटा देता हूँ, राइट। अब चलो dollar search equal to dollar request arrow key double question mark null है तो आएगा, अदरवाइज नल सेट हो जाएगा। उसके बाद हम क्यूरी क्रिएट करेंगे, query instance for product model query हो गया। उसके बाद से हम सर्च यूज करेंगे, तो लिखेंगे कमेंट पहले search S E A R search in product title and description. उसके बाद से डॉलर क्यूरी एरो व्हेन, हम क्या चेक करेंगे, व्हेन सर्च है, यानी कि सर्च में कुछ भी एग्जिस्ट करता है, देन तो आगे बढ़ेंगे। और यहाँ पे हम शॉर्ट हैंड यूज करेंगे PHP का एफ एन यूज, जो कि फंक्शन का शॉर्ट हैंड है। और यहाँ पे क्यू पास कर देंगे। मैं नीचे आ जाता हूँ, यहाँ पे मैं क्लोज कर देता हूँ, अभी लग रहा है वो नीचे नहीं आएगा, कोई नहीं। ओ हमको एरो फंक्शन यूज करना है, देन करेंगे क्यू हाइफन वेयर या W H E R E where, या हो गया ना। अब क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे टाइटल लाइक एंड दो चीज, परसेंटेज डॉट डॉलर सर्च फिर डॉट परसेंटेज, यानी कि स्टार्ट एंड कहीं पे भी हो मैच करे वो ऐड हो जाए। और एक काम करेंगे, इसी को डुप्लीकेट करेंगे, यानी कि कॉपी करेंगे फिर यहीं पे पेस्ट कर देंगे और यहाँ पे लिख देंगे डिस्क्रिप्शन। ये हो गया हमारा सर्च। अब नीचे आते हैं, कमेंट करते हैं filter by by colour and size and price, क्योंकि हमारा जो कलर साइज फिल्टर है वो वेरिएंट के अंदर है, तो इसको हम अलग करेंगे और यहाँ पे चेक करेंगे पहले वेरिएंट अवेलेबल है कि नहीं है। तो क्या करेंगे, वेयर हैज वेरिएंट। उसके बाद से यहाँ पे शॉर्ट हैंड यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे फंक्शंस हैं, तो डॉलर क्यू, उसके बाद से यूज, और यहाँ पे पूरा का पूरा रिक्वेस्ट ही पास कर देंगे कि अभी हमें रिक्वेस्ट का यूज आएगा। अब यहाँ पे हम देखो हमारा जो यहाँ पे यूआरएल जनरेट होता है साइज का, size equal to यम कॉमा यस ऐसे आएगा, तो हमें वो स्ट्रिंग फॉर्मेट होता है, हमें उसको एरे में कन्वर्ट करना होता है। लिखेंगे size sizes equal to U R L decode, पहले तो उसको डिकोड करेंगे, dollar request arrow size question mark null हो गया, अदरवाइज नल ऐड हो जाए। अब यहाँ पे उस साइज को एरे में निकालेंगे तो अंडर स्कोर साइजेज डिफरेंट करना है तो अंडर स्कोर मैंने लगा दिया और एक्सप्लोड कर देंगे ताकि ये एरे में कन्वर्ट हो जाए, जो भी कॉमा होगा और डॉलर साइज पास कर देंगे। ये हमारा हो गया। अब यहाँ पे क्यू डॉट वेन, इसके अंदर सब क्यू, क्यूरी के अंदर सब क्यूरी ऐसे यूज करेंगे, डॉलर साइज अंडर स्कोर साइज नहीं डॉलर साइज, इतना ध्यान रखना, यहाँ पे पास करें। उसके बाद से एफ एन शॉर्ट हैंड यहाँ पे भी यूज करेंगे, क्यू टू यानी कि क्यूरी टू, और देन एरो फंक्शन यूज करेंगे, <clears throat> then Q two arrow where, where in E W H E R E where in size underscore I D, और ये हमारा सर्च होगा वेरिएंट में, वेरिएंट में size underscore I D already है, और यहाँ पे पास कर देंगे अंडर स्कोर साइजेज और यहाँ पे सेमी कॉलन लगा के बंद कर देंगे। ये हो गया हमारा साइज के लिए। तो हम सेम काम कलर के लिए भी करेंगे, तो कॉपी करेंगे कंप्लीट, पेस्ट करेंगे और जहाँ जहाँ साइज है फटाफट कलर कर देंगे, कलर्स हो गया। और यहाँ पे कर देते हैं कलर, देख लेते हैं यहाँ पे देखो फिर हमें कलर आईडी करना पड़ेगा क्योंकि साइज आईडी है। ये हो गया हमारा। अब नीचे आते हैं और प्राइस के लिए कर देते हैं, तो मिन प्राइस और मैक्स प्राइस, तो price price underscore min equal to request arrow min and question mark null, double question mark, इतना ध्यान रखना, टाइपिंग भी ध्यान देना, मेरे बातों पर ही मत ध्यान देना। डॉलर क्यू एरो वेन, यहाँ भी same condition, dollar price underscore min exist करता है तो आगे बढ़ेंगे, अदरवाइज स्किप हो जाएगा। क्यू टू एरो फंक्शन लेंगे एंड देन यहाँ पे arrow where W H E R E, हमारे में क्या है सेलिंग प्राइस है ना, S E double L I N G P R I C, क्योंकि देखो एम आर पी पे भी कर सकते हैं सेलिंग प्राइस पे, लेकिन मैं करूंगा सेलिंग प्राइस पे। फिर देखो यूजर जिस पे खरीदेगा वही चेक करेगा ना, वो यहाँ पे ये नहीं रहेगा, वो ऐसे रहेगा डॉलर क्यू टू एरो, या सही है। और यहाँ पे हम पास कर देंगे एबव और equal to dollar min price and dollar price underscore min, हो गया। और सेम काम, काम हम करेंगे मैक्स के लिए, कॉपी करेंगे पेस्ट करेंगे और यहाँ पे कर देंगे max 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 and also max, और यहाँ पे क्या करेंगे बस ये चेंज कर देंगे लेस देन और इक्वल टू या फिर above greater than और इक्वल टू, इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है मुझे। अब आते हैं हम नीचे यहाँ पे। अब देखो हमें क्या करना है, यदि उसका सिंगल इमेज यानी कि इमेज एग्जिस्ट ना करे तो हमें क्या चाहिए, एक मिनट कंफर्म कर लेते हैं, मैंने दिखाया कैसे इमेज, हम्म, कहाँ गया ये, अच्छा यहीं पे है प्रोडक्ट, तो यहाँ पे चलते हैं प्रोडक्ट कार्ड वन पे, कंपोनेंट पे हमने इमेज दिखाया कैसे, वो डिपेंड करेगा उस पर। प्रोडक्ट जीरो, देखो हमें क्या करना है, प्रोडक्ट जीरो पाथ वन, चलो सही है।
कुछ नहीं। हमें कहना इफ डोंट इमेज, यानी कि यदि उसमें इमेज ना हो, जीरो इमेज है, तो वो प्रोडक्ट हमें ना दिखाई दे, तो क्या करेंगे, कमेंट पहले लिखेंगे। तो जिस प्रोडक्ट में इमेज नहीं होगा वो प्रोडक्ट रिटर्न नहीं होगा। अब उसके लिए क्या करेंगे, query with W I two O I T H with image, ओह यार क्या हो रहा है, इमेज एंड वेरिएंट, इसीलिए वेरिएंट को भी ले लेते हैं कि जब रिक्वायर्ड नहीं है, यहाँ पे कॉमा लगाते हैं और यहाँ पे फिर एरो एंटर मार के एरो लगाते हैं विथ काउंट इमेज, इसका काउंट हमें मिल जाएगा। फिर यहीं पे क्या करेंगे, हैविंग का यूज करेंगे, having raw image underscore count above to zero, यानी कि जीरो से बड़ा होगा तो आएगा। अब देखो हमें क्या करना है, बहुत बड़ा आएगा इस सॉर्ट बाय फिल्टर, यानी कि जो हम प्राइस उसको सॉर्ट कर रहे हैं ना, उसके लिए हम आएंगे, उसके लिए एक और फिर से लिखेंगे, कमेंट करते हैं S O R T sort by filter. इसके लिए क्या करेंगे, इफ पहले तो हम चेक करेंगे सॉर्ट बाय किस तरीके का है, इन एरे, और इसमें क्या पास करेंगे, पहले तो हम सॉर्ट बाय रिक्वेस्ट से पास करेंगे, request arrow S B, and then second में एक एरे पास करेंगे, price underscore A S C, and second pass करेंगे price underscore D S C, right. अब देखो इसमें क्या होगा, यदि उसका सॉर्ट बाय एस बी में प्राइस अंडरस्कोर एस सी या डी एस सी आएगा तो इफ के अंदर जाएगा, अदरवाइज इफ के बाहर जाएगा। तो इफ के बाहर वाले हम प्रोडक्ट एल्स में आ जाते हैं और एल्स फंक्शन पहले लिख लेते हैं एक्सप्रेस, चलो पहले यही लिख लेते हैं इफ वाला ही, डॉलर क्यूरी डॉलर विथ। अब यहाँ देखो हम क्या करेंगे, विथ वेरिएंट हमें फिल्टर साइज को करना है, जो प्राइस को करना है वेरिएंट के अंदर, तो वेरिएंट कॉपी करते हैं यार, और यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में लिखेंगे, ये देखो ऐसे लिखेंगे विथ का, क्योंकि ये एरे के अंदर हम लिखेंगे कि हमें फिल्टर लगाना है। और लास्ट में ऐसे कर देते हैं, और फिर आते हैं वेरिएंट के अंदर फंक्शन कॉल बैक डालते हैं एफ एन, यहाँ पे भी शॉर्ट हैंड यूज करेंगे, कॉलन क्यू, क्या नाम है, डॉलर क्यू, उसके बाद से arrow, then dollar Q arrow, वो एरो फंक्शन वाला एरो था और ये नॉर्मल वाला एरो है, इतना ध्यान रखना। ऑर्डर बाई, आप यहाँ पे पास कर देंगे सेलिंग प्राइस, और सेकंड पैरामीटर हो जाएगा आपका। देखो इसमें हमें A S C D S C only चाहिए, तो हमें प्राइस जो आ रहा है ये कितने कैरेक्टर का है, सिक्स कैरेक्टर का है। देखो मैंने सिलेक्ट किया ना तो नीचे यहाँ पे सिक्स सिलेक्टेड आ रहा है, तो मैं क्या करूँगा, PHP का सब S T R function use करूँगा, sub S T R dollar request arrow S P and second parameter pass कर दूंगा सिक्स, तो आगे से उतना कैरेक्टर हट जाएगा, ओनली एस सी या डी एस सी बचेगा। यानी कि हम प्राइस फिल्टर करेंगे तो हमारा वेरिएंट के अंदर से फिल्टर होगा, और यदि उसके अलावा करेंगे, यानी कि यदि हम डी एस सी यानी कि न्यू अराइवल करेंगे तो dollar request arrow S B equal equal D E S C, यानी कि only equal equal D E S C है, तब क्या करेंगे dollar query arrow order by, और ये प्रोडक्ट टेबल से फिल्टर कर देंगे, क्रिएटेड है या फिर अपडेटेड एट, अपडेटेड एट, और ये कर देते हैं डी ई एस सी। ये तो फिक्स रहेगा, कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्रोडक्ट गेट कर देंगे, dollar product products equal to dollar query arrow paginate. कितना प्रोडक्ट चाहिए, सिक्सटीन प्रोडक्ट, पहले था यही था ना। अब आते हैं हम अपने कलर और साइज के लिए, तो लिखते हैं जो कि हम फिल्टर वहाँ पे दिखाएंगे ना। देखो ऑलरेडी हाफ एन आवर का वीडियो हो चुका है, एडिट करने के बाद देखो कितना बचता है, I don't know. Colour equal to colour where in function use करेंगे, यहाँ पे डालेंगे आईडी, वेयर आईडी, यहाँ पे भी शॉर्ट हैंड यूज करेंगे एफ एन। एक काम करता हूँ मैं नीचे ले जाता हूँ ताकि ये अच्छे से दिखे, शॉर्ट हैंड भी। एफ एन को पास करेंगे dollar Q and then arrow लगाएंगे, फिर डॉलर क्यू एरो, उसके बाद से क्या करेंगे सेलेक्ट साइज कलर आईडी। अब यहाँ पे करेंगे फ्रॉम, कहाँ से, तो F R O M from variant से। तो वेरिएंट यहाँ पे टेबल का नाम लिखेंगे, मॉडल का नाम नहीं लिखेंगे, तो वेरिएंट्स है ना हमारे टेबल का नाम। उसके बाद से डिस्टिंक्ट कर देंगे ताकि ये ओनली यूनिक वैल्यू आए, एंड then last में गेट कर देंगे। हो गया। यहाँ पे कुछ भी लगाएंगे नहीं क्योंकि हमारा फंक्शन के अंदर है। और सेम देखो अभी हम क्या करेंगे, लास्ट में यहाँ पे गेट कर लेंगे, नहीं तो एरर देगा। और हमें चाहिए क्या, हम चाहते हैं क्रिएटेड एट अपडेटेड ना आए तो हमें आईडी चाहिए, नेम चाहिए एंड कोड चाहिए, राइट। और यही काम हमें यहाँ पे कमेंट लिख देते हैं। और सेम काम करेंगे साइज के लिए, तो कॉपी पेस्ट करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ साइजेस, यहाँ पे लिखेंगे साइजेस, फिर यहाँ पे लिखेंगे sizes, size O S I Z E, S I Z E size. ये इंपोर्ट करना मॉडल मत भूलना, हमारे में ऑटोमेटिक इंपोर्ट होता है। देखो ये इंपोर्ट हो रहा है ना, ये कहना हो ही नहीं रहा है, मेरे में ऑटोमेटिक इंपोर्ट होता है। यदि आप बोलोगे तो मैं बता दूंगा कौन कौन सा मैंने एक्सटेंशन यूज किया है, कमेंट करके बताओ यदि आपको चाहिए कि मैंने कौन कौन सा एक्सटेंशन यूज किया है इसके लिए। उस कहाँ गया मैं, साइज हो गया, उसके बाद से यहाँ पे हो जाएगा वेरिएंट, यहाँ पे हो जाएगा साइज आईडी। अब क्या करेंगे, लास्ट में प्रोडक्ट्स के बाद से कलर और साइज पास कर देंगे। यहाँ पे रहा कलर्स और ये रहा साइज। अब हम बैक चलेंगे अपने व्यू वाले फाइल पे, और यहाँ पे हमारा कलर कहाँ गया, टॉप पे होना चाहिए आई थिंक। या पहले हम साइज पे चलते हैं। पहले देखो हम थोड़ा सा इसमें डिफरेंस करेंगे। हमारा जो साइज है ना, साइज और उसके बाद से कोड ये यहाँ पे दिखाएंगे, और यहाँ पे कलर और नेम दोनों दिखाएंगे, क्योंकि हमारे पास कलर और नेम दोनों आ रहा है। चलो बढ़िया, एक for each loop, for each loop लेते हैं। फॉर ईच लूप लिया, यहाँ पे लिखा साइजेज, S I Z S sizes, और यहाँ पे क्या करेंगे, एल आई को पास कर देंगे, कंट्रोल एक्स कंट्रोल वी। अब देखो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ कुछ क्लासेस भी डालेंगे। Class flex gap two, right. Input type checkbox से नेम हम दे देंगे size, S I Z E size, और आईडी डाल देंगे साइज साइज एरो। देखो गाइस ये रिक्वायर्ड है, मैं आईडी तभी डाल रहा हूँ ऐसे, क्योंकि आप चाहोगे ये दूसरा डाल दो ऐसे डाल दो तो नहीं काम करेगा। इसका भी मतलब है कुछ आईडी, क्योंकि हमें यूनिक बनाना पड़ता है कुछ चीज़ें, और रिक्वायरमेंट उसकी पड़ती है तो हमें भाई ये भी डालना ही पड़ता है। ये कहाँ से लेबल कहाँ से आ गया, अच्छा जी। वैल्यू, वैल्यू भी हम पास करेंगे, क्या पास करेंगे, आईडी, तो हो जाएगा dollar item arrow ID, right. अब लेबल हमें क्या चाहिए, तो हमें यार लेबल हमने कुछ उल्टा लिख दिया क्या, चलो सही है, नेम, अच्छा यहाँ पे भी और कुछ भी हो जाए। यहाँ पे देखो एक हम इफ कंडीशन लगाएंगे, एट द रेट इफ, और यहाँ पे क्या करेंगे रिक्वेस्ट एरो साइज, यानी कि साइज है अवेलेबल तो इसके अंदर आएगा, अदरवाइज ऊपर से निकल जाएगा। और यहाँ पे क्या करेंगे एट द रेट चेक, क्योंकि ये चेक्ड है, और देन इसके अंदर हम इन एरे पास करेंगे, इन अंडरस्कोर एरे। अब इन अंडरस्कोर एरे के अंदर क्या करेंगे, आइटम अंडरस्कोर आईडी पास कर देंगे, और दूसरा पैरामीटर हमारा एरे होता है, तो हम क्या करेंगे एक्सप्लोड करेंगे, और एक्सप्लोड में फर्स्ट पैरामीटर होता है कौन सा सेपरेटर है, और दूसरा होता है स्ट्रिंग, और स्ट्रिंग हमारा कहाँ से मिलेगा, टॉप से मिलेगा, यूआरएल इनकोडर। तो यूआरएल हम डिकोड करेंगे, यूआरएल डिकोड, और रिक्वेस्ट साइज, तो मैं यहाँ पे कहाँ गया, ये रहा, इसको मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, हो गया U R L D E C O D, सही तो है यार, चलो छोड़ो, एरर देगा देखा जाएगा। अब आते हैं यहाँ पे, तो इसको मैं क्लास दे देता हूँ। यहाँ पे देखो मैंने क्यों लेबल को रखा है, यहाँ पे आईडी इसीलिए रखा है, और ये आईडी सेम एज मैं यहाँ पे फॉर में पास कर दूंगा, और यहाँ पे क्लास दूंगा कर्सर पॉइंटर, हो गया। साइज मैंने ये दे दिया, और मैं नाम दूंगा डॉलर आइटम एरो नेम, और स्पेस देख के ब्रैकेट में लिख देंगे उसका कोड, जो कि हमारा एस एम एल ऐसे दिखेगा, तो डॉलर आइटम एरो कोड। देखते हैं, देखो ये आ गया। अब यहाँ पे ये देखो हम क्या करेंगे, ये इन सबको हटा देंगे, इसकी ज़रूरत नहीं है।
अब हम देख लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ओनली स्मॉल साइज अवेलेबल है। कट कर देता हूँ मैं, फिल्टर कर देता हूँ। अब मैं इसको दोबारा कट करके सर्च कर लेता हूँ। देखो ऑलरेडी सिलेक्टेड आ गया ना। अब हम कलर पे वर्क करेंगे। तो कलर के लिए हम क्या करेंगे, सेम काम करेंगे। कलर कलर ये रहा, तो मैं यहाँ पे फिर से फॉर ईच लूप लेता हूँ। यहाँ पे मैं कलर्स लेता हूँ और यहाँ पे मैं एक कलर लूँगा, यहाँ पे पेस्ट करूँगा, इन सबको मैं हटा दूँगा और मैं क्या करूँगा, कलर्स हो गया, देन चेक बॉक्स, यहाँ पे नेम में कलर डालूंगा और जो आईडी है colour arrow colour hyphen item arrow ID हो गया। सेम काम मैं फॉर के अंदर डाल दूंगा, ये रहा इसका यहाँ पे। उसके बाद से यहाँ पे मैं कर्सर पॉइंटर ऐड कर दूंगा, तो मैं कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब देखो ये हमारा आईडी हो गया। इसके बाद से यहाँ पे वैल्यू भी चाहिए, तो वैल्यू हमारा क्या होगा, आईडी ही होगा। तो मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे कॉपी करके, वैल्यू भी हमारा आ गया। वैल्यू के बाद से हम क्या करेंगे, सेम एज कलर का भी वही काम करेंगे जो हमने इसमें किया। तो मैं इसको कॉपी करता हूँ कंप्लीट लाइन को, और कहाँ गया, यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं बस कलर लिख दूंगा। यहाँ पे colour, okay colour and also here, right. ये हमारा हो गया कलर वाला। अब लेबल पे चलते हैं। हमने यहाँ पे क्या, यहाँ पे हमें डायनेमिक कोड देना है, तो ब्रैकेट लगाएंगे, डॉलर आइटम एरो कोड हो गया। और यहाँ पे क्या करेंगे, इस स्पेस देंगे, डॉलर आइटम एरो नेम। और यहाँ पे गाइस देखो हमें और भी क्लास देंगे, flex and gap one. I hope everything is fine. और देखो <clears throat> क्या चीज़ करना पड़ेगा, हमें एक एक्स्ट्रा यहाँ पे इनपुट वैल्यू डालना पड़ेगा, इनपुट हिडन, और यहाँ पे नेम देना पड़ेगा साइज और वैल्यू नल। सेम काम हम कलर के साथ भी करेंगे ताकि हम क्लिक करें तो ऑटोमेटिक वो डिलीट हो जाए वहाँ से। हमारी इनपुट वैल्यू आ गया। अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ग्रीन कलर नहीं पिंक पे क्लिक करता हूँ, अप्लाई फिल्टर करता हूँ, तो यही एक प्रोडक्ट आएगा। देखो हो गया ना, यानी हमारा ये वर्क कर रहा है। <clears throat> रीसेट फिल्टर में मैं करता हूँ और फिर मैं चेक करता हूँ जीरो एंड, uh, कितना है, थ्री हंड्रेड डालता हूँ तो ओनली वन प्रोडक्ट आना चाहिए। अप्लाई फिल्टर, देखो परफेक्ट। रीसेट फिल्टर करता हूँ एंड देन हम फीचर के जगह पे देखो टोटो हाई, आ गया low to high, high to low. देखो इस प्रोडक्ट का जो वेरिएंट है उसमें जो सबसे हाईएस्ट है वो आ गया, और इसका भी आ गया है, सिंगल है तो सिंगल आएगा। और न्यू अराइवल पे करेंगे तो जो लास्ट में ऐड हुआ होगा लेटेस्ट, ये वो आ जाएगा। यहाँ पे देखो क्या है, updated at clause not found. अच्छा जी, यहाँ पर हमने कुछ गलत लिख दिया है क्या, यूपीटी अपडेटेड, ये रहा, स्पेलिंग मिस्टेक थी। देखो हो गया, अब ये फर्स्ट आ गया, लास्ट आ गया। तो गाइस ये हो गया हमारा कम्प्लीटली फिल्टर वाले ये पेज हमारा कंप्लीट हो गया। अब हमें क्या चीज़ करना है, देखो मैं कुछ ऐसा सर्च करता हूँ जो ना आए ना, यहाँ पे नहीं आया ना। अब यहाँ पे हम एक इमेज दिखाएंगे empty result, result not found का नेक्स्ट पार्ट में, राइट। और फिर हम चेक काम करेंगे कार्ट वाले पेज पे, यहाँ पे ये हम जितने कार्ट में एडेड हैं वो डायनेमिक यहाँ पे दिखाएंगे, ठीक है। तो गाइस ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें बताएं, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and keep supporting.